Um अब लोग हैं एक दिडिडिव चीज है जिसको पहले भी बोला था तश्रीघा संवार्में के लेकिन जा से और-दी-कौंटन है या यद्ली-डियों चीजिजह को अ vyकली है half ईर कुछछ और आप तक कहुंचाना जाहेंगे जो हम आप तक पहुंचाना जाहेंगे गैस होता है पेट में एर प्रोड़क्शन जैसे जादा होता है या खाने पीने से या हमारे स्वैलिंग से एर जादा आता है वो एक इशू है दूसरा जो एक्चुल जिसके लिए हम यह दवाई देते हैं जिसको OTC एंटेसिट्स बोलते हैं या डाइजेशन के लिए कुछ ए इंजाइम्स मिलते हैं या प्रोटान प्रॉंप इनिबिटर्स इसको पैंटर प्रिजोल वगरा बोलते हैं यह हमारा एसिड कम करते हैं तो एसिड का प्रोड़क्शन क्या होता है इसिड हमारे स्टॉमक में होता है हमारे जो जी आइस सिस्टम है उसमें स्टॉमक एक इंप पहली बोला जाता है, वहां पे वो जाके गिरता है, वहां पे कुछ cells होते हैं, जो यह acid बनाते हैं, तो इसका काम है, इसका function है, digestive process में खाने को काटना, cut करना, उसको digest करना, उसका process, after swallowing, जब हम चबा के swallowing करते हैं, तो acid सबसे पहले उसके act करता है, तो इस acid को requirement है body के क्योंकि यह digestion में help करता है, लिकन यह acid कभी कभी ज़्यादा बनने से, पेट में ulcer type दिकत होती है, या वो acid उपर food pipe में आता है, जैसे वो food pipe में आता है, या ulcer type होता है, तो हमारे यहां सेने पे जलन होना चुरू होता है, गले में खटी डखारे आती है, तेजाब आता है, और पेट में burning type pain होती है, जलन होती है, कभी मरीज बोलता है, खाने के बाद यह दर्द बढ़ता है, कभी बोलता है कि यह खाने से कम भी होता है, वो depend करता है, यह ulcer हमारे stomach में है, या duodenum में है, या gastritis, जिसको stomach का inflammation है, और swelling बोलते हैं, तो यह जितने भी antisettes हैं, इनो है, य जैसे हम digene या antisid पीते हैं, जो stomach में already acid बना हुआ है, उसको neutralize करते हैं, तो इनका efficiency है वो limited होती है, आपके stomach में acid आया, वो बना, वो symptom दे रहा है, हमने यह दवाई पिली, उसको neutralize कर दिया, यह ino type दवाईं भी लगबग यही करती हैं, कि उसको थोड़ा neutralize करती हैं, फिर तो दूसरा गृुप अब दवाğयों का है जिसको अपैंडेपryzole, रबیपryzole, ऋमेपryzole बोते हैं, जिसको अकसर लोग गयस की गोली के नाम से जाते हैं, कि यह गयस की गोली है, एक्चली यह गयस की गोली नहीं है, यह acid कम करने की गोली है, जिससे हमारा acid कम होता है, ज तो इन दवायां को seven cup करना चाहिए जैसे आपको कभी कभार once in a while महीने में दो महीने में कुछ heavy खाना खाया तो आपको acid बना तो आप एक अदा बार कभी इनो या डाइजीन या ऐसा म्यूकिन वेगरा जैल कोई भी एंटेसिट ले सकते हैं कभी कभार के लिए ठीक होता है लि पिर आपको higher medicine जिसको ये पेंटेप्रोजोल वेगरा पर जाना पड़ता है और इसके लिए भी आपको पांच-छे दिन हफ़ते बर का कोर्स करके अगर आपको better लगा तो इसको बंद कर दीजे और छोड़ दीजे और अपना रूटीन चालू रखे और heavy oily spicy food वेगरा कम कीज कोफी smoking alcohol इसको कम कीजिए अपना diet regulate कीजिए टाइम पे खाना पीना रखिये तो आपका ठीक चलेगा लेकिन अब एक और condition है कि आपने हफता बर खाया फिर भी बार बार दिक्कत ये दे रहा है उस time पे फिर आपको proper consultation की जुरुरत है specialist को guest pro या पेट विशे शे को दिखाने क की जुरुरत है क्योंकि कई बार अंदर कुछ problems ऐसे भी होते हैं जिसको बोलते कि ulcer अब बिगड़ गया, ulcer गहरा हो गया, कभी उस ulcer type problem में bleeding हो सकती है, खून की उल्टी हो सकती है, कभी वो ulcer perforate होके पेट में जखम भी मना देता है, तो उसको ignore नहीं करना चाहिए beyond one point, थोड़े थोड़े टाइम के लिए ठीक है, एक आदा बार पिया लेकिन अगर बार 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 आपको इन सब दवायां की जुरुत पड़ती है, तो proper consultation की जुरूरत है, चेक अप की जुरूरत है, और कई बार आपको डॉक्टर दवाई दे देगा, जो आपको चार छे हफते या दो महिने तक लेना पड़ेगा, यह पेंटर बिजो टाइब दवायां, आपको बैटर फील हो जाएगा, उसके बाद एक और स्टेज होता है, इससे भी रिलीफ नहीं हुआ, तो फिर एक proper test endoscopy जिसको बोलते हैं, जिसमें मुग के रासे से camera जाता है, और five to seven minutes का procedure होता ह है, जिसमें यह food pipe और stomach, और food pipe और stomach के बीच में एक junction होता है, जिसको lower isofusial valve बोलते हैं, उस सब को चेक किया जाता है, कि यह valve में हरनिया तो नहीं बन रहा है, अंदर कोई ulcer तो नहीं बन रहा है, यह H-pirory करके कोई bacteria तो नहीं पढ़ रहा है, जो यह problem करता है, तो इन सब का testing करके H-pirory bacteria का treatment देके, यह ठीक हो जाता है, कभी कभी rarely stomach में cancer type problem भी हो सकती है, अगर यह महीन, दो महीन, साल बर आपका चलता रहा, ठीक नहीं हुआ, और weight कम हो रहा है, भूख कम हो रही है, लैटरिन में blood आ रहा है, या काली लैटरिन हो रही है, तो इसमें tumor type problem भी कई बर ह हो सकती है, जो एक simple हम gas मानते हैं, so friends मेरा recommendation यही है, कि आप इसको ignore मत कीजिए, कुछ level तक home remedy ठीक है, और या antisets ठीक है, फिर एक point के बाद proper consultation की जरूरत है, और उसके बाद कई बार endoscopy या ultrasound और test की जरूरत भी पढ़ सकती है, thank you very much, नमस्कार.